जीरा इंवस्टमेंट से जो चीज़े मेरे पास अवालेबल हैं उन्हीं से मैंने ये पेबी क्राडल मॉबाल लियावाई किया है अब ये केसे बनाया देखने के लिए इस वीडियो को जरूर इन तक देखेगा मैंने मेरी डाक्टर का टीशिट जो पुराना हो गया और फिट नहीं हो रहा था उसी पर क्लॉट्स रा किया अब इन क्लॉट्स को मैं अच्छे से सही शेप में कट कर लूँगी इसके बाद दो क्लॉट की पीसेस को सेफटी पिंसे कुछ इस तरह टक कर लिया है मैंने और नीडिल से इन दोनों पीसेस को अच्छे से स्टिच कर लूँगी स्टिच करने के बाद मैं थोड़ा सा स्टेश लिफ्ट किया है इस क्लावड को मैं बिल्कुल उटा कर लोंगे, अल्रेडी मेरे बेबी के पास एक प्राना साफर टाय था, उसी का फ़र यूज कर रहें, उसको अच्छे से टाइटली फिल कर लोंगे इस क्लावड में, ताकि स्टिच करने के बाद ये फ्लफी सा दिखे, अब इन चीज़ों को स्टिच करने के बाद ये, मैं यहाँ पर इमराइडरी त्रेट लिया आए, स्टिच करने के लिए, ताकि ये सब अच्छे से स्टरी से रह सके, क्लावड पाम पाम और मून को में अच्छे से स्टिच किया है, इस अब इस इस अब करने के लिए, बना रहे हैं, अब इन सब को हैं कर ने के लिए, में मेडियम साइज वाला वूटन रिंग को लिया और एक्वए डिस्टनस इन सब को अच्छे से टाइ कर लिया और इसे हैं करने के लिए मैंने यहां पर मयर्कर में काड यूज करें हूं इस काड को भी मैं अच्छे से टाइटली आ कर रहे हूं सम्हाव आफिल इस इनकोंप्लिट सो मैंने क्लाउड्स को रेंड्रॉप्स एड्ड किया बिल्कुल सेम प्रोसेस यूज़ करके जो मैं क्लाउड्स को बनाया था बिल्कुल वैसे ही करो कि इस फ्लॉवरलेस को मैं इस लाइं रिंग के फिल्काव से चिपका नहीं कि ताकि जो भी मेशी दिक रहा है विद त्रेट्स के क्वज़े सब नेटली कवर हो जाएगा और हुर बिल्कुल इस ये इस वानल लुक कर दो कि उम्मीद करते हूं कि आज का मेरा इज्रियाव आप सब को बहुत पसंद आया अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेच जरूर किज़ेगा हमेशा की तरह आप सबसे छोटी सी रिक्वेश ठेकी वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स को जरूर शेयर करना है और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करते हुए बिल आइकान को भी प्रेस करना मत बुलिए थैंक यू फॉर वाचिंग